जी कैसे हो, काफी दिनों से पोट्फोलियो चल रहा है, पार्ट नमबर वान, टू, थ्री, फो कर चुके, अब पार्ट नमबर फाइव कर रहा है, और पार्ट नमबर फाइव लिखोगे आप Efficient Market Hypothesis, पार्ट नमबर फाइव, Efficient Market Hypothesis Efficient Market Hypothesis EMH बोलते इसको EMH EMH ठीक है सर पहले यह समझाओ कि यह है क्या आपको पता है कि अगर किसी भी company के share खरीदना है सुनोगे ध्यान से मेरी बात को अगर किसी भी company के आपको share खरीदना है तो आखिर कैसे decide करते हो कि हम लोग share खरीदेंगे इस company के share खरीदना चाहिए तो आपके मन में आता MPT लगाएंगे सर correlation निकालेंगे या फिर पता नहीं standard deviation निकालेंगे risk निकालेंगे negative correlation होगा क्या बेटे जितने भी लोग share खरीदते क्या वो यह सारा काम करते है अब मैं आपको और एक बात बताता कुछ लोग ना सिर्फ अब जड़ा सोचके बताना मालो किसी company के share का price 290 फिर 300 रुपए हो गया फिर 310 हो गया फिर 320 हो गया फिर 330 हो गया फिर 340 हो गया regular यह पिछले दिनों ऐसा हो रहा हर दिन price बढ़़ा है आज 340 है बता सकतो अगला price क्या होगा सर कुछ भी हो सकता बिटे probability किसकी है सर साड़े 300 की बिलकुल 380 होगा क्योंकि हम एक काम करते हैं हम यही सोचते है और यही सोचते है कि जो past में हुआ है वही future में होगा it means ऐसा market जिसको देखकर ऐसा market ऐसा market जिसमें कोई भी यह बता दे कि क्या होने वाला future में ऐसे market को inefficient market बोलते है मतलब पता ही नहीं कोई competition कोई भी खड़ाओ के बोल देगा कि देखो यह वाला market बढ़ने वाला market कम होने वाला किसी भी company के share प्राइज बता देगा कि यह देखो यह बढ़ेगा इसको खरीद लीचे बात खात देखा कि इस company के share खरीद यह बढ़ने वाला फिर भी sir और एक बार सूचते हैं जी हां अगर मैं आपसे बोलूं यह graph बना रहा हूं चार्ट इसको line chart बोलती screen पर इधर लिखा जाता है date ठीक है इधर लिखा जाता है price of share price price क्या हूँ प्राइज ऐसे हूँ पाष्ट की information पहले शेर का price बढ़ा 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 फिर सकम होगा है इस डेज बिदते जा रहा है तोड़ा फ्लक्ट्वेशन भी फिर बढ़ा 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 फिर थोड़ा सा गीरा फिर बढ़ा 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 फिर थोड़ा सा गिरा और फिर अभी ऐसे इस तरह घूमा है बताओ क्या होने वाला सादे को बढ़ा फिर थोड़ा सा गिरता है फिर बढ़ता है फिर थोड़ा सा गिरके फिर घूमता है फिर अभी फिर गीरा और फिर ऐसा घूमा है बता सकते हो आगे क्या होने वाला सर बढ़ने वाला है सिंबल सी बात है exactly बढ़ने वाला क्योंकि पास्ट में यह हुआ है तो एक काम करो जब बढ़ने वाला है न तो यहां share क्या कर लो खरीद लो और फिर बड़ा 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 और फिर घुमा बताओ क्या होने वाला सर डाउन होने वाला है exactly तो यहां share base दीचे it means कि इस point पर share खरीदना है इस point पर बेचना इस point पर खरीदना इस point पर सस्ते में खरीदना महगे में बेचना क्या हमको idea लग सकता है yes क्या हमने पता किया कौन सी company है नहीं हमने ये तक नहीं देखा कि company कौन सी है balance sheet क्या है future में क्या growth है कुछ नहीं सिर्फ chart देखकर पता लगा रहा है कि share खरीदना चाहिए और share का बेचना चाहिए ऐसे analysis को technical analysis कहा जाता है technical analysis और जहां balance sheet देखते है future का growth देखते है future information देखते है क्या है actual में कितनी assets है कहां पैसा लगा ये सब कुछ ऐसे analysis को fundamental analysis बोलते है तो share खरीदने के लिए दो analysis करना technical analysis मैंने company का नाम भी नहीं बोला और आपने मुझे बता दिया यहां खरीदो यहां बेचो और fundamental analysis क्या होता fundamental analysis से भी share का price बढ़ने वाला की कम होने वाला पता लगा सकते अगर मैं कह रहा हूं कि reliance किसी को take over करने वाली ह पता लग रहा सर बढ़ेगा शिर बिल्कुल समझ रहा हूं आप बैलेंश इपीएस इन सब को देखकर जो पता लगाते है उसको बोलते fundamental analysis और सिर्फ चार्ट देखकर पता लगाते technical analysis ठीक है तो share का भाव क्या होने वाला है अगर इसका अनुमान आप पहले ही लगा लेते तो ऐसे market को inefficient market बोलते हैं सर एक बाद बता हूं यह चार्ट गुमा और फिर यहां गुमा यहां आपने खरीदा बहुत अच्छी बात और अगर यह ऐसे हो गया तो तो बिटे हो जाने दो मैं आपको इसको detail में समझाओंगा security analysis में अगर ऐसे हो जाता है तो हो जाने तो कहीं जब ज्यादा ही करने लगेगा तो वेस देना तीन बार कमा कर तो निकले हो आप हाँ ठीक है मेरा question यह मैं धीरे धीरे यहां पहुंच रहा हूं efficient market hypothesis का मतलब क्या है अगर आप इनका यह क्या सोचना इनका यह सोचना market जो है वो perfect competition में होना ची मतलब कौन सी company के share खरीदना है कौन सी company के share नहीं खरीदना है market बढ़ने वाला है कम होने वाला कुछ भी नहीं पता perfect competition आपके luck पर depend करता है कि क्या होने वाला मैंने आपको पहल efficient आपको समझता है हाँ perfect competition अच्छा और शेयर का price कैसे पता लगा सकते है technical analysis से बता सकते हो profit कमा सकते हो technical analysis से fundamental analysis से भी आप बता सकते हो कि share का price क्या होने वाला तो efficient market एक कल्पना है hypothesis मतलब कल्पना क्या कल्पना किस शीच की इनका यह कहना है कि हमारे हैं ऐसा market है ऐसा ऐसा market जहां बहुत सारे investors बहुत सारे investors ठीक है और वो active है active का मतलब बिलकुल लगे हुए screen के सामने बैठी हुए जैसी कुछ भी information आती है यह लोग बिलकुल खरीदना बेचना चलू कर देते हैं एक छोटी सी information पे भी तुरंत effect पढ़ जाता है ठीक है इटमिस सब active है और independently काम कर रहे है समझना एफिशेंट market का मतलब बहुत सारे investor है जो profit हंगरी है profit कमाना चाहती है और वो बिलकुल लगे हुए है बिलकुल उस पर बैठी हुए screen के सामने और जैसी भी कोई information आती है तुरंत पर buy sell हो जाता इटमिस उसका effect तुरंत आजाता और ऐसा market जिस पर आप बता ही नहीं सकते कि क्या होने वाला है अगर आपको ऐसा लग रहा है कि चलो information आई की reliance किसी को purchase करने वाला है किसी company को take over करने वाला है तो चलो share खरीद लेते हैं और जैसी आप share खरीदने जाओ कि उसका effect आ चुका होगा उस information का effect आ चुका होगा it means आप किसी भी तरह से super normal profit नहीं कमा सकते क्योंकि सबकी सब active perfect competition चल रहा है सबकी सब आपका लक्का खेले ऐसे market को efficient market बोलते है ठीक है सर अब आपके जो यह सर लिखा किसना है FAMA FAMA ने लिखा यह और उसका यह कहना है कि फिर से समझना बटे दियांस उनका यह कहना है कि यह जो market है यह efficient और जैसे यह first floor यह second floor यह third floor और यह सबसे नीचे जो है ऐसे market है जिसका बोलते है inefficient market और efficient भी तीन category में बाढ़ दिया उसने फर्स्ट कैटिगरी को बोला weak form इसको बोला semi strong form और इसको बोला है strong form inefficient market का मतलब यह हमेने chart बनाया था ना मतलब share का price देखकर company के विसे में तो पढ़ा ही नहीं हमने क्या होगा तो बता सकते हूं कि market क्या होने वाला ऐसे market को क्या बोलते है inefficient market inefficient कोई भी बता देगा कि क्या होना time pass market अगर sir share का price ऐसा हो रहा 250 फिर 300 हो गया फिर 125 हो गया फिर 175 हो गया फिर पास सो पचास हो गया फिर 420 हो गया अब क्या होगा अब नहीं मालूँ it means अब जो शेर का price ना वो रैंडम वाक है रैंडम कभी कब up-down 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 कुछ भी हो सकता है ऐसे market को क्या बोलूँगा मैं efficient market efficient पर यह efficient में भी weak form में कहलाएगा it means आप यहां technical analysis से तो बता नहीं सकती कि किधर जाने वाला share का price फिर भी fundamental analysis fundamental analysis का मतलब है कि जो information है क्या होने वाला उसको यूज करके profit कमा सकते है उसको बोलते है weak form of efficient market अराम से सोचते हैं बहुत technical theory है inefficient market का मतलब technical analysis को यूज करके बता दोगे कि क्या होने वाला है ठीक है it means यह technical analysis can be used weak form में क्या होगा technical analysis यूज नहीं कर पाओगे चार्ट देखकर बता नहीं पाओगे तो भी आप information को यूज करके fundamental analysis को यूज करके profit कमा सकते है super normal profit ऐसे को क्या बोलते है weak form so semi strong form क्या होगा technical analysis useless हो जाएगा और information की मैं बात करों तो information को आप use नहीं कर पाओगे क्योंकि उसका effect पहले ही आ चुका होगा लोग बैठे हुए है आपको क्या लग रहा है reliance किसी को take over करने वाला उसकी information आपको पता लगी आपसे पहले और आपके सासत ना जाने कितने लोगों को पता लग गई है और वो सब की सब active है वो फटा-फट से share का price share खरीद लेंगे और जैसी आप share खरीद जाओगे share का price त फिर भी insider information से profit कमा सकते हैं, insider information मतलब insider trading yes, sir वो तो possible नहीं है, practical तो possible नहीं है, sir insider information समझाओगे एक बार क्या, board meeting अभी public में announcement नहीं हुआ है, अगर public में announcement हो जाता तो बात दूसरी, board meeting है और वहां announcement हुआ है, कि reliance की board meeting कि हम किसी company को take over करने जा रहा है अभी public की news नहीं बनी है, board meeting के किसी एक person ने ये बात सुन लिया, और उसने अपने relative को बता दिया कि ऐसा होने वाला है, अभी तक तो effect आया नहीं होगा share की price पे, और उसका relative जाके share खरीद लेता है, सस्ते में, और जैसी public में news आएगे, तब तक तो वो खरीच चुका होगा, तो ऐसा market, semi strong form, technical analysis useless, fundamental analysis useless, publicly available information useless, उसका effect आ चुका होगा, फिर भी insider information से super normal profit कमा सकते हो, practical ही ये possible नहीं है, insider trading, sir strong form क्या है, strong form बोलता है, insider information भी कुछ नहीं है, board meeting हुई है, तो सब media के camera, camera सब लगे हुए, मतलब आपके पास insider information होगी नहीं, अगर मैं बोलूँगा कि मैं reliance हूँ, मैं take over कर रहा हूँ, तो उसकी information publicly हो जाती है, सीधी की सीधी, आप किसी भी तरह से profit नहीं कमा सकते, ऐसे market को बोलते, strong form of efficient market, तो पर ऐसा तो होता ही नहीं, practically यह कोई market होता नहीं, फिर से अराम-अराम से सोचते हैं, क्योंकि यह मुझे लिखवाना और short note आता है, पहला question, efficient market पर short note आएगा, तो efficient market क्या है, efficient market मतलब ऐसा market, जहां बहुत सारे investors है, active investors, और, जो भी information आती है, उसका effect instant पढ़ता है, immediately effect पढ़ता है, ठीक है, और किसी भी हालत में, आप super normal profit नहीं कमा सकते, क्योंकि उस market price पे सब information का effect पढ़ चुका होता है, inefficient, अब efficient market भी कितने टाइप के होते हैं, थीन, weak form, semi-strong form, strong form, inefficient market क्या होता है, inefficient market का मतलब होता है, सिब chart देखकर आप बता दो कि market क्या होने वाला, technical analysis can be used, यहाँ technical analysis यूज कर सकते हो, और बता दोगे कि यह वाला, market अप होने वाला, inefficient, पर अगर आप technical analysis यूज नहीं कर पाओगे, चार्ट से तो समझ में नहीं आ रहा है, पर जो publicly available information है, उसको यूज करकर, मतलब fundamental analysis को यूज करके, बता दोगे कि क्या होने वाला है, और super normal profit कमालोगे, तो इसको वो क्या बोलोगे, weak form, technical analysis यूज नहीं कर सकते, पर fundamental analysis यूज कर सकते, semi strong form, technical analysis, useless, publicly available information, मतलब fundamental analysis का effect आज चुका होगा share के price पे, आप profit नहीं कमा सकते, फिर भी insider information से profit कमा सकते, strong form, सब कुछ useless, super normal profit कमा ही नहीं सकते, perfect competition चल रहा है, सर ठीक है, अब इसको लिखना कैसे है, हाँ जी, यही एक दिक्कत की बात है, तो धीरे धीरे लिखोगे मेरे साथ साथ लिखना, लिखोगे point number one, an efficient market, an efficient market is one in which there are there are large number of investor of profit-hungry investors, असलिक दिए, profit hungry investors who are actively actively and independently independently carried out carried out stock research such that तो, तो efficient market क्या है, जहाँ बहुत सारे इन्वेस्टर्स, ठीक है, और profit हंगरी है, मतलब हर कोई profit कमाना चाहता है, और जो active है, और independently research कर रहा है, किस बात का, that, a, current stock price, current stock price, current stock price reflects all information, all available information as well, ठीक है, जितनी भी available information, उसका, जो current share का price है, वो reflect कर रहा है, जितनी भी information, उसका effect आ चुका है, ठीक है, तो वो share का price इसी वज़े से बढ़ा होगा, B, new information comes to, new, informations, come to the market, new information come to the market, on a random basis, random मतलब, ऐसा हमको पता नहीं कि क्या होने वाला, वो तो अचानक हो जाएगा, on a random basis, and affect, and affect stock price, instantly, instantly, तो जो new information है, वो किस basis पे आएगी, random basis पे आएगी, कोई fix नहीं है, कब information है, और उसका effect, stock price पे कब पड़ेगा, तुरंथ पड़ेगा, hence, in such a market, hence, in such a market, nobody, nobody can make, super normal profit, super normal profit, कोई भी super normal profit, नहीं कमा सकता है, ऐसे market में, ठीक है, तो यह दा point number one, लिखोगे point number two, फामा, F-A-M-A, यह जो लिखा न, efficient market hypothesis यह फामा नहीं लिख, advocated, three levels, of, market efficiency, उसने efficient market के तीन लेवल बताया है, उसने का यह है मानलो market, efficient market, यह पहला लेवल, ठीक है, इसको क्या बोल रहा है, इसका नाम है efficient market है, ऐसा लिख था, efficient market, और efficient market को इसने तीन कैटी की दी में बाटा, इसको क्या नाम दिया weak, form, weak form, इसका नाम क्या हो गया है, semi-strong form, और इसका नाम क्या है, strong form, तो efficient market कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के, weak form, semi-strong form, and strong form, फिर से बोल रहा हूं, क्या chart देखकर पता लगा सकते हम लोग किश market किदर जाने वाला, ऐसा market inefficient, ठीक है, चार्ट देखकर तो पता नहीं लगा सकते हैं, कि किदर जाने वाला, लेकिन, publicly available information को हम यूज करके बता सकते हैं, तो ऐसे market को, weak form, ना तो चार्ट देखकर पता लगा सकते हो, ना तो fundamental analysis से पता लगा सकते हो, पर insider information से पता लगा सकते हैं, ऐसे market को, किसी से कुछ पता बता नहीं लगा सकते हैं, तो बस वही चीज में लिखवा देता हूं, और मज़ा तो तब ही है ना, जब perfect competition हो, अगर मैं आपसे बस एक बात बोल रहा हूं, आप खुछ सोच कर देखो, एक match चल रहा हैं, जिसमें इंडिया खेल रही हैं, ठीक है, और कौन से टीम ले लो, एक नीधर लेंड खेल रहा हैं, बिल्कुल अभी कंडिशन खराब हैं, नीधर लेंड खेल रही हैं, और एक टीम ले ले लेते हैं, क्या मज़ा आएगा, नहीं, बताओ सीरीज कौन जीतेगा, नीधर लेंड हैं जिम्बावे और इंडिया हैं, तो उसमें क्या मज़ा भई मज़ा तो तब है पाकिस्तान हो इंडिया हो आस्ट्रेलियं तभी तो मज़ा है perfect haar मे भी वही बात कर रहाँ अगर आब देखते ही बता दो कि क्ञा होने वाला उसमें क्या मज़ा मज़ा तो तब है जब पता ही लगए कि भी यह क्या होने वाला future में, ऐसा ही तो market perfect competition कहलाएगा, तो चलो इसमें आगे लिख रहा है, point number 2 लिख रहा है थे 3, सबसे पहले मैं बात किसकी कर लूँ, 2 में part number A, week form, तो लिखोगे current stock price, current stock price reflects, all stock market information, all stock market information, याद रखना, stock market information लिखा हुआ, that is price and volume, price देखकर बता लगा लोगे क्या होने मला, so, technical analysis is useless, ठीक है, technical analysis is useless हुआ है, B, एक कौन सा था, semi strong form, semi strong form of efficient market, तो क्या जाएगा current market price, या current stock prices है, current stock price, reflects, all publicly available information, हैंस, बोथ, both fundamental analysis and technical analysis are useless, लाश्ट, लाश्ट, strong form, तो लिखोगे current market price, या current stock prices, लिखो current, श्ट्ट प्राइच्ट जाएश्ट बोथ, प्सक्ड प्सक्वादिश्स 문제 पिंद प्ługलिकल प्विलिबल इंव इंव इंवे perpetuum ти इंवेव ट Ming अवेल शेहर अभ्या मेल स्वेर insider informations मतलब current market price पे दोनों ही information का effect आ चुक even लिख देता हूं practically even insider trading is not possible तो ये होता efficient market ठीक है अब हमें exam में क्या नसर थी ये theory short note हमें exam में आता है weak form को test करने के लिए और semi strong form को test करने के लिए इसका question तो आया नहीं है पर कुछ writers की book में है तो मैंने भी cover कर वा रखिया इसके question तो practice manual में इसके theory की क्या question होगे इस तरह सुनना मेरी बात है weak form क्या बोलता है share का price देखकर बता दोगे कि market क्या होने वाला है exactly वो weak form नहीं कहलाएगा वो तो inefficient कहलाएगा weak form of efficient market का मतलब होता share का price सिर्फ share का price देखकर आप नहीं बता सकते कि market क्या होने वाला है अब question आएगा ऐसा कि share का वाकी price देख और अगर आप price देखकर बता दोगे कि क्या होने वाला है market तो फिर ऐसा market inefficient हो जाएगा weak form नहीं कहलाएगा यह मैं discuss करूँगा इसमें कुछ test करना पड़ेगा run test है autocorrelation test है serial correlation test है तो वो अब हम लोग one by one काम कर रहे है सबसे पहले practical question कर रहे है weak form के ठेक है हाँ तो बेटे अब हम को अब ही हमने बड़ा semi strong form strong form एड़ वीक फूम तो अब करना है taste of market efficiency और टेस्ट में हम लोगों को दो टाइप की मार्केट है फिस्ट दो मार्केट चेक करना होता है फिस्ट फिस्ट वीक फॉर्म और वीक फॉर्म के अंदर एक तो करेंगे हम लोग पॉर्म के अंदर रन टेस्ट दूसरा आएगा आटो को रिलेशन टेस्ट आटो को रिलेशन टेस्ट और तीसरा है सीरियल को रिलेशन टेस्ट वीक फॉर्म को चेक करना है तो तीन तरह से हमें टेस्ट करना पड़ेगा और दूसरा टेस्ट आफ सेमे स्ट्रॉंग फॉर्म तो जब मैं यह डिस्कुस करूँगा तब बात करूँगा अब भी हमारे एक्जाम में वीक फॉर्म का कोश्चन आ सकता आया हुआ और रन टेस्ट सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है रन टेस्ट ठीक है तो अब किसकी बात कर रहे हैं मैं सबसे पहला स्टार्ट कर रहे है और लिखोगे रन टेस्ट रन टेस्ट अब ज़्यादा अच्छा है कि मैं कुछ इस्टेप इस्टेप्स लिख वाँ जो आपके समझे में आना नहीं है तो क्यों ना मैंकि एक्जाम्पल ही ले लेता हूं और एक्जाम्पल लिखते जाएंगे स्टेप्स लिखते जाएंगे एक्जाम Yo कि यहां डे दिया है और यहां मार्केट प्राइज दिया यहां रखना closing market price हो कि, market price, day 1, share का price 220, day 2, 220, day 3, 235, day 4, 210, day 5, 205, day 6, 215, 7, 200, 8, 220, 9, 225, 10, 270, 11, 220, 12, 250, 13, 240, 14, 245, 15, 250, 16, 260, 17, 265, 18, 27, 268, 19, 260, and 20, 250, यह मैंने 20 दिन का आपको price दिया है, ठीक है सर, 20 दिन का price दिया है, करना क्या है? अब एक काम करो, बिल्कुल ध्यान से समझते जाना मेरी बात, कि मैं क्या बोल रहा है हूँ? क्या एक काम किया जा सकता है, कि हम लोग, share का price बढ़ड़ा है कि कम हो रहा है, क्यों कर रहा है, यह अब आटोमेटिक बात समझा दूँगा, ठीक है, यह मैंने लिखवाया भी नहीं कि क्या करना, वो आटोमेटिक धीरे धीरे आपको बात समझा दे जाओंगा, बस मुझे इतना बताओं, कि share का price बढ़ड़ा है कि कम हो रहा है, पिछले दिन की अपक्च, बढ़ा, फिर और बढ़ा, फिर कम हो गया, जब भी share का price पिछले price से बढ़ेगा, तो हम एक sign लगाएंगे, plus, और अगर share का price कम होगा, तो एक sign लगाएंगे, minus, plus का मतलब, sorry, plus का मतलब बढ़ेगा तो, अब मुझे बताना, 220 से 225, sign लगाया, plus, ठीक है, दो मारकर रख लेता हूँ, ताकि दिक्कत ना, ठीक, फिर बढ़ा, तो फिर plus, फिर क्या हुआ, सर घटा, minus, सर और भी कम हुआ, minus, मतलब, पिछले दिन की आपिक्चर, और कम हो गया, सर बढ़ गया, बढ़ गया, तो plus, सर कम हो गया, minus, सर बढ़ गया, plus, और बढ़ा, plus, और भी बढ़ा, प्लस, कम हुआ, माइनस, बड़ा, प्लस, कम हुआ, माइनस, फिर बड़ा, प्लस, फिर बड़ा, प्लस, फिर और भी बड़ा, प्लस, फिर बड़ा, प्लस, प्लस, पर यहां क्या हो गया, कम हुआ, माइनस, माइनस, ठीक है, अब एक काम करके, क्या आप बता सकते हो, सुनना कि कितने बार प्लस हुआ है और कितने बार माइनस हुआ है प्लस देखते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तो प्लस कितने बार हुआ है सर प्लस हुआ है बारा बार अब देखते हैं माइनस कितने बार हुआ होगा माइनस एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, साथ बार माइनस हुआ सर इसे क्या निकलने वाला क्या है? अब सोचो बिटे अब ध्यान से मेरी बात समझो अच्छा, एक चीज और बताना मुझे प्लस और माइनस तो ठीक है साइन कब कब चैंज हो रहा है? साइन सर साइन चैंज हुआ, पहले प्लस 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 हुआ फिर यहाँ एक बार साइन चैंज हुआ, बिलकुल फिर यहाँ माइनस से प्लस, एक बार चैंज हुआ, इसको एक मान लेना यह एक बार, यह बड़ा ना, एक बार ठीक है सर मतलब ये कहां तक एक बार मालूम है यहां तक ये पुरा एक फिर ये sign change हो गया ये 2 ये कहां तक जाना यहां तक फिर इसको क्या माल लिया 3 ये क्या हो गया 4 ये 5 ये 6 ये 7 ये 8 और ये सब 9 और ये 10 अब मेरा question समझना ठीक से ऐसा हुआ अब बताना कि प्लस माइनस ज्यादा आ रहा है ज्यादा अभी तो यहां कितने बार है ये जो है ना देखो sign change हो रहा है sign change हो रहा है एक बार ये जिसे plus plus हुआ पिर जैसी यहां sign change हो गया तो फिर यहां minus ये minus minus चलेगा हम इसको run बोलेंगे run क्यों run बोल रहा है मैं समझा रहा हूँ ये plus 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 हुआ ये एक run जैसी sign change हो जाएगा तो मेरा run change हो जाएगा इसको मैं two run बोलूँगा फिर चले फिर यहां sign change हो गया तो इसको मैं क्या बोल रहा हूँ तीन run फिर यहां sign change हो गया चार run फिर यहां minus से फिर यहां sign change हो गया तो पाच run फिर sign जब जब भी sign change होते जाएगा मैं उसको एक run count करूँगा तो total number of runs कितने हैं अभी total number of runs है 10 जी run को मैं ऐसे लिख सकता हूँ आर अब मेरा question सुनोगे धियान से और जड़ा बताना मैं सुनना चाहता हूँ कितना दिमाग चलता number of runs जादा कब आएगा इन 20 दिन का सुना अगर ऐसा हुआ है तो plus minus plus minus plus minus plus minus plus minus ऐसा हो रहा plus फिर minus फिर plus फिर minus इसमें number of runs जादा आएगा कि फिर इसमें आएगा plus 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 minus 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 मतलब एक बार plus होता तो plus plus sign change नहीं होगा फिर कुछ दिनोगाagtत फिर sign change होगा number of runs कब जादा आएगा कब सर जब ऐसा होगा plus minus plus minus हौ बार-बार sign change होगा तो run chanj होते जाएगे तो run बढ़ते जाएगा तो number of runs जादा कब आएगा जब market ऐसा हो रहा। plus minus plus minus मारकेट ऐसा है प्लस, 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 बढ़ा, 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 उसके बाद गिरा, गिरा, मतलब एक बार बढ़ता है तो दो-चार दिन तक बढ़ता है, और एक बार गिरता है तो फिर दो-चार दिन तक गिरता है, ठीक है, समझा रहा हूँ, अगर एक बार बढ़ा प्लस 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 तो एक बार बढ़ा तो प्लस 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 होगा और एक बार गीरा तो एक बार माइनस होगा तो आगे भी दो चार दिनों तक माइनस होगा फिर बढ़ा तो फिर क्या होगा प्लस और फिर गिरा तो फिर minus मालो market ऐसा है तो number of runs क्या आएगे इसमें sir number of runs तो कम आएगे क्योंकि science तो बड़ी मुश्किल से change होगा मतलब number of runs क्या रहेगे इसमें कम ठीक क्या आप अनुमान लगा पाओगे कि क्या होने वाला market सोच के देखो बिटे अगर एक बार बढ़ता है तो फिर बढ़ता ही बढ़ता है दो चार दिन तक और अगर गिरता है तो गिरता ही गिरता है अब मैं देखो कैसे काम करूँगा बिल्गो ध्याज है समना अब मैं आगे की situation एक बार जैसे ये minus minus हुआ उसके बाद कुछ दिनों तक plus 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 हुआ मैंने इंतजार किया अब एक बार share की कीमत गिरी मैंने का गिर जाने दो फिर गिरी फिर गिरी फिर गिरी गिरी फिर अगले दिन हुई plus और जैसी plus हुई तो मैंने का share खरीदो क्यों खरीदो क्योंकि मुझे मालूम है एक बार प्लस होगा तो आने वाले दो-चार दिन तक तो प्लस हो गई होगा हाँ सर बिलकुल सहीं बोल रहा है तो यहाँ share खरीदो क्योंकि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है प्लस और जैसी थोड़ा सा मैनस हुआ तो यहाँ बेश दीजिए क्या मैं आगे का देख पा रहा हूँ हाँ अगर मैं आगे का देख पा रहा हूँ तो यह मेरा inefficient market हो गया तो यह share का price देखकर मैं बता रहा हूँ कि आगे क्या होने वाला है ठीक है it means number of runs कम है तो आप बता दो कि क्या होने वाला है market यह number of runs मतलब sign अगर धीरे बहुत कम change होता है कभी कभी change होता है इसका मतलब आप बता सकते हो कि market क्या होने वाला है ठीक है ठीक है ज़र अच्छा एक बात और अगर number of runs अगर ऐसा हो रहा है मार्केट यह प्लस मार्केट टो अभी अब मार्केट का बनलगा क्या होने वाला क्या कमा सकते हैं नहीं सर अब नहीं कमा सकते मgres अब गभी कमा सकते हैं सोच इसे वर प्लस होता है तो फिर माइनस होता है फिर अगले दिन प्लस होता है तो फिर क्या होता है माइनस होता है फिर अगले दिन प्लस होता है तो अब तो मुझे पता है कि एक बार कम होगा तो अगले दिन बढ़ेगा फिर कम होगा तो अगले दिन होना चाहिए कम भी नहीं होना चाहिए तो number of runs कैसे होना चाहिए average ना तो जादा ना तो कम अगर number of runs runs जादा है बहुत जादा है तो ऐसे market को मैं कहूंगा यार यह inefficient market है यह weak form नहीं है efficient नहीं है efficient market का weak form नहीं है अगर number of runs कम है तो भी मैं कहूंगा कि नहीं भाई यह भी weak form नहीं है number of runs कितने होना चाहिए average तो अभी number of runs कितने है 10 तो मुझे निकालना पड़ेगा कि यह 10 पहले तो मैं average निकालूंगा अगर average मेरा 10 ही आता है तो बात हो गई सर average कैसे निकालोगे कोई formula यूच करके मैंने average निकाल लिया suppose average आ गया 8 average पर यार मैंने का चलो यार deviation एक limit ले ले लेते हैं अच्छा average कितना है average 8 मैंने का चलो limit ले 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 लेते हैं एक पर भी चलेगा 8 से 9 और एक नीचे भी चलेगा average तो वैसे 8 होना चाहिए पर इनके बीच में होगा तो भी चलेगा तो भी मैं कहूंगा कि हाँ जी average है यह efficient market है लेकिन आपका actual में run कितना है 10 क्या आप इस limit से बाहर निकल गए यह इस limit से बाहर निकल गए अगर आप इस limit से बाहर है मतलब आप efficient market यह नहीं है efficient market का मतलब ना तो रन जादा होना चाहिए ना तो रन कम होना चाहिए average या उसके आसपास होना चाहिए ठीक है ठीक है तो अभी तो मैंने बस concept समझाया है कि क्या है करके अब सुनोगे बिट्टे जो यह प्लस प्लस कर रहे हो प्लस प्लस इसको हम एक नाम देते इस टेंडर्ड नोटेशन यहां हमें price पर तो focus ही नहीं करना हमें तो direction को देखकर पूरा की पूरा पता लगाना ठीब direction प्ल जो प्लस प्लस होता ना उसका हम नाम दे रहें N1 और जो माइनस माइनस होता उसका नाम होता N2 standard notation और यह जो sign change हो रहा है उसको बोलते हम run एक बार में इसको लिखवाने की कोशिश करता हूं ज्याद अच्छा है लिखते तो run test example लिखा हुआ यह लिखा रहने तो जैसे मैं अने प्लस मैनस किया वैसे कर लोगे लिखवारा हूं इस टेस्ट फोकुस इस on direction of change in price not on the magnitude of change कितने रुपे चैंज हो रहा यह इंपोर्टन नहीं पाच रुपे से बड़ा कि दस से बड़ा इंपोर्टन नहीं बड़ा यह इंपोर्टन ठीक है तो यह focus किस पर करता direction पर ठीक है आगे लिखो कर अप्राइस राइस और फॉल इस रिप्रिजेंट इट बाई प्लस अब्लिक माइनस प्राइस बढ़ेगा तो प्लस प्राइस गिरेगा तो माइनस प्राइस अगे अगे अर रन रेफर तो अश्रीस अब प्राइस चैंज इन सेम डारेक्शन सर मतलब यह बड़ा बड़ा इसको एक रान हो गया जैसी डारेक्शन अपोजीट हो गया तो अब उसको दो रन माइनस प्र प्रिसर डारेक्शनु क्यों ऐस सेम डारेक्शन पिर हें एक रन मतलब तीन के चार कर आन अब देखागे प्लस हो ग sellers टो यह प्लस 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 जब तक फ्लस हो रह ठीक है सर इसलिए मैंने लिखा रन का मतलब सीरीज अप्राइट चेंज इन सेम डिरेक्शन होना चाहिए इज लिखा आगे लिखो के वी इंटर्डूज दफॉलिंग इस्टेंडर्ड नोटेशन मैंने बोला था इस्टेंडर्ड नोटेशन से यूज किया जाएगा यस एन वन नमबर ओफ प्लस एन टू नमबर ओफ मानस एन नमबर ओफ रंस for market to be efficient R should not be R should not be very low ना तो बहुत कम होना चाहिए R very high ना तो बहुत ज्यादा होना चाहिए तो कितना होना चाहिए R should lie close to the average mean mu mu भी बहुते average का मतला मु for this purpose for this purpose we create the range मैंने का ना हम एक रेंज क्रिएट कर देंगे lower limited देंगे यह समझाओंगा मैं आपको आप टेंशन मतलों एक बार लिखवा देता हूं ता कि मुझे दिक्कत ना ओ lower limited lower limited को L बोल सकते हूं mu minus T into standard division सम्झाओंगा पिटे सम्झाओंगा टेंशन मतलेना और upper limit इसको मैं यू बोल सकता हूं mu plus T into standard division सर यहां तक तो थोड़ी बहुत समझ मैं यह नया चक्कर क्या है चलो ना यार क्यों ना अब इसके आगे और भी लिखना पर इस question के साथ साथ लिखेंगे वह ज़्यादा अच्छा सबसे पहले दो चार बाते और भी लिखवा देता हूं average runs that is mu is calculated as under तो फॉर्मुला है mu is equal to 2 N1 N2 divided by N1 plus N2 sir और यहा प्लस 1 सर कॉंसेप्ट क्या है बिट्टे कॉंसेप्ट में आपसे डिसकस कर चुका हूं formula आपको याद करना ही पड़ेगा ठीक ठीक है अब तो कोई option नहीं है दूसरा कि इस टेंडर डेवीशन भी है इसको भी कैसे निकाला जाता है इस टेंडर डेवीशन इस टेंडर डेवीशन का फॉर्मिला है mu-1 into mu-2 divided by n1 plus n2 minus 1 चलो अब समझाता हूं थोड़ी थोड़ी बाते इस ही कोईशन के थूँ तो इस कोईशन में सबसी पहला काम क्या है इस टेंडर डेवीशन चाहिए मच को इस टेंडर डेवीशन बता सकते हो कि n1 कितना है अब इसके बाद जैसे यह निकल गए तो हमें दूसरा काम करना पड़ेगा और दूसरा काम हम क्या करें हैं हमको निकलना पड़ेगा कैलकुलेक्ट मू अपर अपर अवरेज रन निकलना पड़ेगा फोर्मला वह है आपके पास मू ओफरेण इसीकल टू फोर्मला कर रहा है तो एंऍवन एंट टू डिवाड़ेड़ बाया है n1 प्लस एंट टू प्लस एंपर टूध कर श्याद में टू इनटू नेट अवर उन न कितना हुआ अबते बारा है 2 x 7 divided by N1 12 plus 7 और यहां क्या जाएगा plus 1 तो 2 x 12 x 7 divided by 19 plus 1 तो यह आ गया 9.84 एवरेज रन होना चाहिए यह है 9.84 एवरेज और यहां जो है एक्चुल में कितना है दस तो लगबग एवरेज के आसपास है लगबग एवरेज के आसपास पर फिर भी एक रेंज सेट करना सुना देहां से रेंज मान लो इस टेंडर्ड एविशन निकला टू टू परसेंट होता है टू बोलता हूँ इसका मतलब यहां रेंज ऐसे होगा कि एवरेज रन कितना आगा है 9.85 इससे दो जादा ले लिजिए इससे दो कम ले लिजिए इसके अंदर अंदर आएगा तो भी हम इसको एवरेज ही मानेंगे और अगर यह इसके भी यहां आत इसका मतलब वीक फॉर्म एफीशेंट मार्केट है वीक फॉर्म ओफ्हेशेνड मार्केट इसके बाहर्य यहां है तो इसका मतलब यह है कि यार एवरेज रन तो बहुत जादा है स्फेस्व tapi फॉरक पता कैलकुलेश्चन पहला दूसरा तीसरा एस टेंडर डेविश्ण और इस्टेंडर डेविश्ण वह वाला नहीं इसके लिए फॉर्मला है और इसके हिसाब से निकालना पड़ेगा तो लेको कि इस्टेंडर डेविश्ण इस एकल टू 9.84 minus 1 square root आएगा into 9.84 minus 2 divided by n1 कितना था? 12 plus 7 minus 1 9.84 minus 1 अगर इसको solve करू तो यहां कितना था? 8.84 into 9.84 minus 2 7.84 divided by 18 तो 8.84 into 7.84 divided by 18 और इसका square root कर दिया तो यह आगए बटे 1.96 2 1.962 यहां तक तो काफी कुछ बाते समझ में आ गई है अब इसको मुझे हटाना पड़ेगा तभी मेरा question होगा क्योंकि इन सब की information मुझे चाहिए अब हमको क्या करना? अब चाहिए हमको range एक, दो, तीन काम हो चुके अब हम निकाल रहे है range इसे range का मतलब क्या है? range का मतलब है कि यह देखो आपका average run mu कितने पे आ गया? कितना आया था यार? 9.84 9.84 तो हमको average देखना है कि कितना इससे deviate चलेगा वैसे तो actual run यहां के आस्प, यहां होना चाहिए पर इसे थोड़ा कम ज्यादा और deviation कितना होगा? Sir, deviation तो आपने निकाला ना 1.962 और इधर कम कर देंगे 1.962 और इधर प्लस कर देंगे 1.962 के अलावा भी एक चीज है और वो है T Sir, यह T क्या चीज है? प्लस कर देंगे T का मतलब होता है T distribution table से आपको T की value निकालना पड़ेगा जिसे normal distribution table होता ना वैसे T distribution चलता है It means मैं आप से बोल रहा हूँ कि मेरा formula है यह कौन से limit आएगी? मेरा अपर लेमिर का formula है U plus T into standard deviation ट यह है plus T बीच में आगए है और लुवर लिमिटेट लुवर लिमिट इसका भी formula है म्यू plus प्लस नहकिंए lower limited मतलब लिमिट मतलब मार्टकी प्लास हो का तो सब T का मतलब क्या है? T क्या चीज है? तो लिखते हैं, the value of T depends upon two things. A value of T कैसे निकाला जाता है? तो लिखो गए? the value of T depends upon two things. दो चीज पर depend करता है? सबसे पहला, level of significance लेवल of significance और यह हमेशा question में given होगा. suppose फाइप पर ठीक है? और दूसरा किस पर डिगरी ओफ फ्रीडम और डिगरी ओफ फ्रीडम कैसे निकाला जाता है? तो डिगरी ओफ फ्रीडम निकालते हों. N1 प्रीओ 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 निकाल सकता है? यह सबसे निकालते हों. N1 बारा प्लस साथ माइनस वन. तो कितना आ गया? एटीन. तो लेते हैं. अजरी डिवर्फ टीवर्ण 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 तेबर. at 18 degree of freedom and 5% level of significance सब कुछ question में दिया रहेगा attention मतलब अब हमको बस ये t की value पता लग जाए ना तो हमारा काम हो जाएगा अब आप अपनी बुक में जो मैंने दिया है उस बुक में पीछे देखो कि पीछे टेबल मिलेगी आपको और टेबल का नाम रहेगा टी डिस्टिबिशन टेबल मैंने दिया हुआ है और चेक करो पीछे एक मिलेगी आपको आपको नाम मिलेगा टी डिस्टिबिशन टेबल और चेक करोगे लेवल अप सिगनिफिकेंस अच्छे से देखो के और डिग्री ओफ फ्रीडम देखना है आपको ठीक है सर डिग्री ओफ फ्रीडम देख लेते हैं और डिग्री ओफ फ्रीडम कितना देखना है आपको एटीन यह एटीन तो तो 18 18 18 18 18 18 18 मिल गया 18 और लेवल अफ सिग्निफिकेंस अब टू टेल्स वाला देखना है और उसके बाद आपको देखना है वैल्यू 5% पर 2.101 मिला बिट्टे हैं यह वैसे कोश्चन के ससत दिया रहेगा पर हमारे बुक में भी है डिग्री ओफ फ्रीडम देखोगे 18 और पर परशन तो मिलेगा आपको वैल्यू 2.101 ठीक है है थैंस वैल्यू अप्टी इस इक्वल टू 2.101 यह दिया है ना 2.101 ठीक है तो अब हम लिमिट निकाल लेते हैं अब कोई दिक्कत नहीं है तो अपर लिमिट अपर लिमिट एवरेज रन मतलब 9.84 प्लस इस तेंट T, T की वैल्यू कितना निकाल है 2.101 इंटू डेविशन कितना है था 1.962 तो 2.101 निकाल है 2.101 इंटू 1.962 प्लस 9.84 तो यह आगे वैटे 13.96 और किसकी बात कर रहे हम लोवर लिमिट यह भी निकाल लेते हैं 9.84 प्लस प्लस नहीं यार यह तो माइनस होगा ना कम वाला 2.101 इंटू 1.962 2.101 इंटू 1.962 माइनस 9.84 तो यह आ गया 5.72 यह लोवर लिमिट इसका मतलब यह हुआ कि रहुआ हाँ पेटे वॉल्यू में थोड़ा सा प्रॉब्लम था आप सुनोगे फिर से हम लोगों को ना रैंज देना पड़ेगा तो मैंने आप से यह कहां था कि यहां सबसे पहले हमने एवरेज लिख दिया जो निकला ठीक है कितना 9.84 इससे जादा होगा तो भी चलेगा तो हमने यह निकाला था 13 यह अपर लिमिट हो गई और यह ओ गई लोवर लिमिट यह ओ गई अपर इससे उपर नहीं जाना चाहिए और यह ओ गई लोवर तो अपर लिमिट यहां लिखा अगर यहां है एक्च्वल वाला रन तो बहुत अच्छी बात इससे थोड़ा भी जादा है थोड़ा सा तो आवरेज मानके चलूँगा मतलब ना तो जादा कम है ना तो बहुत जादा है लेकिन अगर इस लिमिट से भी कम है तो मैं मानूंगा रन बहुत कम है और ऐसा मार् आप और एसा मार्किट यहां जो मार्किट ओगए अगर अगर रन यहां कहीं आता है तो ऐसा मार्क जाने सी merchandise मार्केट, इन एफिशेंट, इन एफिशेंट, इट मेंस दूसरी लेंगविज में क्या बल सकता हूँ, फैल, दा टेस्ट ओफ, वीक फॉर्म, आफ एफिशेंशी, मतलब एफिशेंट मार्केट का वीक फॉर्म नहीं है, यहां भी वही सिच्विशन है, पर अगर रन यहां कहीं है, एक्चुल वाला, तो हम बाल बोलेंगे कि यास, मार्केट इस, वीक फॉर्म, आफ एफिशेंशी, अब सवाल यह है, कि एक्चुल रन का कितना है, और एक्चुल रन आया था हमारा टैन, क्या इस रेंज में आ रहा है, हाँ सर इस रेंज में आ रहा है, अगर इस रेंज में आ रहा है, तो अब हम फाइनल आंसर लिखने वाले, तो लिखोगे, अग्चुल रन, यह नुमघ रन्स, और रन्स, तें, The market is within the limit, hence The market is within the limit here, within the range Hence the market is weak form of efficiency ठीक है, question बनाने में इतना time नहीं लगता है क्योंकि साथ साथ मुझे लिखवाना भी था, समझाना भी था, इसलिए time लगा special बात क्या है, special बात है कि price दिया रहेगा तो सबसे पहले plus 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 और minus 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 निकलना है, मतलब n1 और n2 निकलना पड़ेगा और फिर run निकलना पड़ेगा, यह तीन काम तो आप कर लीजे, point number one में हो जाएगा point number two में क्या होगा, point number two में क्या होगा, हमको mu निकलना पड़ेगा, average run और standard deviation निकलना पड़ेगा वो भी निकलनेंगे, बहुत जादा टाइम नहीं लगता question में, उसके बाद T, जो T है उसकी value दिया रहेगा question, wow, question में ही दिया रहेगा, table की भी जरूती है, उठाना, put करना, answer निकलना, अब बताओ, इसको इसको निकलने में तो वैसी time नहीं लगने वाला है, यह हमारा निक अब चोल समझना थोड़ा सा मस्किल था, तो चलो question स्टार्ट करते हम लग, तो question ले लेते हैं, और एक question है, और वही question प्रैक्टिश मैनूल में भी आया, मैंने कहा था time नहीं लगेगा, वह question number 79, the closing value of sensex for the month of October 2007, तो बैटे, share का price दिया है, तो आप एक काम कीजिए, उसको लिख लीजिए, अगर लिखोगे, तो आपको फिर time नहीं लगेगा, जल्दी जल्दी से उसको board भी लिख लीजिए, क्योंकि, sorry, copy में लिख लीजिए, time नहीं लगेगा, मैं भी लिख रहा हूं, जल्दी से लिख लेते हैं, question number 79, page number 23, चलो लिखते है, date की जरूती से प्राइस, 2800, उसके बाद 2780, उसके बाद 2795, बोलते जाहिए, लिखते जाहिए, 2830, 2760, 2790, 2880, 2960, 2990, 3200, 3300, 3450, 3360, 3290, 3360, 3340, 3360, 3290, 3240, 3140, 3260, 3260, यहां तक काम हो चुका है, तो अब number of plus and minus देख लेते हैं, चेक करो, भी कम हुआ की बड़ा सर कम हो गया, कम हो गया ना, पर कट है से ज़ता है, मैनस का से, फिर बड़ा गया, plus का से, फिर बड़ा गया, plus का से, फिर कम हो गया, minus का से, फिर बड़ा, plus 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 का से, फिर बड़ा, plus, फिर 32 चल से भी कम हुआ यह और कम हुआ माइनस और यह बढ़ गया प्लस दिखते हैं एन वन कितना रहा तो सबसे पहले आएगा इस्टेंडर्ड नोटेशन्स पहला गां कि इस्टेंडर्ड नोटेशन्स सबसे पहले स्टेंडर्ड और नोटेशन्स लिखते थे तो एन वन कितना है एन वन का मतलब नमबर और प्लस एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नोव दस ग्यारा उसके बाद क्या लिखते हैं एन टू एन टू मतलब नमबर और माइनस एक दो तीन चार पाच्छे साथ आठ आठ एन वन हो गया एन टू हो गया अब नमबर और प्लस एक रन दो रन तीन रन चार रन पाच रन छे रन साथ रन और आठ तो नमबर और प्लस भी कितने हो गया एट ठीक है यहां तक हो गया इसके बाद सर हम क्या करते ते इसके बाद मियों एंट इस्टेंड आइबश्ट इस केल्कुलेशन ओफ मियू एण इस्टेंड़ आइविश्ट mu of run मतलब average run का formula क्या था 2n1n2 divided by n1 plus n2 plus 1 तो 2 into n1 कितना 11 into 8 divided by 11 plus 8 plus 1 2 into 11 into 8 divided by 19 plus 1 तो यह आगा है भीटे 10.26 ठीक है और क्या चाहिए standard deviation of run formula क्या था इसका mu u नहीं है mu minus 1 1 into mu minus 2 divided by n1 plus n2 n1 plus n2 n1 plus n2 minus 1 10.26 minus 1 10.26 minus 2 10.26 minus 2 divided by 11 plus 8 minus 1 तो यहां जाएंगा 9.26 इन्टू 8.26 ग्यारोडाट 19 में से एग गए 18 तो 9.26 plus 8.26 divided by 18 कर स्क्वेर रूट गलत हो गया 9.26 इन्टू 8.26 इक्वेल टू divided by 18 एक्वेल टू कर स्क्वेर रूट तो पैटे यह आ गया है 2.06 2.06 हो गया अब आगे देखते हैं और क्या है 2.06 आ गया अब आगे और अब हमको क्या चाहिए रैंच बस और कुछ बचा नहीं है तो देखो क्या बोला You are required to taste the weak form of efficient market hypothesis by applying the run test अच्छा 5% पे भी करना और 10% पे भी करना है पर हमको degree of level of significance तो 2 दे रखा है पर हमको एक चीज़ और निकालना पड़ेगा क्या degree of freedom degree of freedom तो degree of freedom is equal to n1 plus n2 minus 1 11 plus 7 minus 1 is equal to कितना आ जाएगा 18 18 degree of freedom पे चेक करना पड़ेगा तो पहले level of significance कितना दोनों पे टेस्ट करना पाच परशन एंड दस परशन तो फटा फट से काम कर लेते हैं एवरेज रन कितना है हमारा 10.26 तो पहले मैं लिखोगे level of significance कितना पाच परशन पाच परशन पाच परशन तो सबसे पहले अपर लिमिट अपर लिमिट मियू प्लस इस्टेंडर्ड आइविश ऐसा कर लो टी इन्टू इस्टेंडर्ड आइविश मियू कितना आया आपका मियू आया था 10.26 प्लस टी वैल्यू ती की वैल्यू देखो पाच परशन पे डिगरी ओफ रीडम अठा रहा देख रहा है 2.101 यस 2.101 इन्टू देविशन कितना आइ 2.06 तो 2.101 इन्टू 2.06 प्लस 10.26 अपर लिमिट आगई 14.59 लेले जा लोवर लिमिटेट लोवर लिमिटेट कैसे आएगा मियू माइनस टी इन्टू स्टेंडर डिविशन मियू कितना है 10.26 माइनस टी कितना है 2.101 इन्टू स्टेंडर डिविशन 2.06 तो 2.101 इन्टू 2.06 माइनस 10.26 तो यह आगया रैंज 5.93 इसका मतलब यह है कि यह है आपका मियू कितना 10.26 इससे उपर चलेगा कहां तक चलेगा 14.59 इससे नीचे भी चलेगा कहां तक 5.93 तो आपका जो रन है वो इसके बीच में होना चाहिए इस रैंज के अंदर होना चाहिए और एक्चुल में जो रन है वो कितना है 8 वो इसी के बीच में यहां से यहां के बीच में होना चाहिए Hence, at 5% level of significance the market is weak form of efficiency तो ऐसे जैसे हमने 5% पर चेक किया था ऐसी अब कितने पर चेक करना पड़ेगा अब हम को कितने पर चेक करना पड़ेगा बस और इसकी भी वैल्यू दिया होगा तो आजाएगा लेवल आप सिगनिफिकेंस कितना परशन? 10 परशन जल्दी जल्दी से सबसे पहले किया जाएगा अपर लिमिट फॉर्मूला हमारे पास बस वैल्यू उठाना 10.26 प्लस T की वैल्यू दस परशन पर 1.734 इंटू 2.06 और कौनसी लिमिट ने कर लेते हैं? लोवर लिमिट 10.26 प्लस नहीं यहां क्या हो जाएगा? माइनस 1.734 इंटू 2.06 डिग्री ओफ्रीडंग वही रहेगा डिग्री ओफ्रीडंग में कोई चैंज नहीं होगा तो 1.734 इंटू 2.06 प्लस 10.26 तो यह आगे 13.83 और 1.734 इंटू 2.06 माइनस 10.26 यह आगे 6.69 ले था बोलो बेटे मू कितना है? 10.06 बिलकुल सही अपर लिमिट कितनी आई है? 13.83 लूवर लिमिट कितनी है? 6.69 जबकि आपका एक्च्वल रन कितना है? 8 है क्या वह इस रैंज में आ रहा है? 8 Yes, sir. R is equal to 8. Actual R is equal to 8. So, yes. Yes. At 10 person Level of Significance The market is Weak form Of Efficiency That's it. That's it. बस यही था. Quego बनाने में जयदा टाइम ने, गिसा वेल्यू दिया रहता है कोई Tence नहीं? झाल झाल